Assalamu alaikum students. In today's video we will discuss Pirani by Jamal Abro. ये एक शॉर्ट स्टोरी है Pirani हमारी book English for Undergraduates में। इसकी हम रीडिंग तो नहीं कर रहे क्योंकि आपको पता है हमारी बुक लेक्चर्स में हम रीडिंग नहीं करते, हम जस्ट समरी और Exercises पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो इस वीडियो में भी हम इसकी Pirani by Jamal Abro की समरी देखेंगे। Pirani में क्या होता है, क्या रिप्रेजेंटेड है Pirani में। तो Pirani में एक पुराना सिंधी कल्चर जिसमें लड़कियों को सोल्ड करना, अपनी बेटी को बेच देना कुछ पैसों की खातिर, ऐसी एक स्टोरी Pirani की है जिसे Jamal Abro ने कंपोज़ किया है और ये एक रियल स्टोरी है, ये फिक्शनल स्टोरी नहीं है, ठीक है। तो Jamal Abro हमें उस टाइम के जो कल्चर था, ठीक है, लड़कियां बेचने वाला कल्चर, उस कल्चर को इस स्टोरी में हाईलाइट करते हैं। वो क्या कहते हैं इस स्टोरी में, आए इसकी हम शॉर्ट सी समरी देखते हैं। बात होती है बरोही कबीले की, ठीक है। बरोही लोग, बरोही एक कास्ट है, नियर बाय बलोचों की कास्ट है, ठीक है। <clears throat> तो वो लोग होते हैं, वो कहाँ रहते हैं? वो हिल्स, पहाड़ियों पर रहते हैं, नियर बलोचिस्तान, ठीक है। अब वहाँ से वो नीचे आ रहे हैं, ये देखें, वो अपनी जो हिल्स पर उनके जो घर हैं वहाँ से नीचे आ रहे हैं। विंटर का मौसम आ गया है, ठीक है। They had come down with their bullocks, camels and dogs to plain area of Sindh. वो वहाँ पहाड़ से नीचे आते हैं अपने उनके जो बुलॉक्स होते हैं, ठीक है, जो उनके गायें वगैरह होती हैं, कैमल ऊँट वगैरह होते हैं और डॉग्स कुत्ते जो उनके होते हैं, उनके साथ वो प्लेन एरिया ऑफ सिंध की तरफ आते हैं। They have racked, they had loaded huge sacks full of twines and ropes twisted out of goat's hair. ठीक है, उनकी जो वो गाड़ी होती है वो गाड़ी फुल होती है, फुल किससे होती है? ह्यूज सैक्स, ठीक है, और ट्विंस होते हैं and ropes twisted out of goat's hair, जो कि बकरी के बालों के बने रोप होते हैं ना, रस्से होते हैं, उनसे काबू करके उन्हें बांधा गया होता है। सैक्स कहते हैं वो जो घास की भरियां होती हैं ना, बड़ी बड़ी बनाई हुई होती हैं उन्हें। और जो young children, young children means Pirani, sat handled on the sacks, तो वहाँ गाड़ी पर इतनी जगह नहीं होती कि सब बैठ सकें, तो वो सामान पर बैठी होती है उसे पकड़कर, और जो पेरेंट्स होते हैं वो उन एनिमल्स को, उन जानवर्स को राइड कर रहे होते हैं, उन्हें चला रहे होते हैं।
जो बच्चे होते हैं इनके, वो बहुत खुश होते हैं। क्यों? क्योंकि वो सिंध की नई चीज़ों को देख रहे होते हैं। पहाड़ों से बिल्कुल वो नीचे आ गए हैं अभी सिंधी एरिया में, तो वहाँ पर वो उस चीज़ को देख रहे हैं, <clears throat> इसलिए वो खुश है। हम भी बच्चे जब होते थे तो गाड़ी पे बैठते थे, बाहर जाते थे, कितने खुश होते थे ना। तो वैसे ही Pirani भी बहुत खुश हुई, क्योंकि Pirani सिर्फ नौ साल की एक लड़की थी, ठीक है। वो भी खुशी से अपने हाथों से तालियां बजा रही थी और वो पूरी खूबसूरती को एंजॉय कर रही थी। बिगनिंग में क्या होता है कि वो अपने हट्स में, अपनी झोंपड़ियों में रहते हैं, जो कि कपड़ों की या घास वगैरह की उन्होंने बनाई होती है। लेकिन कुछ टाइम बाद वो ऐसी झोंपड़ियों में रहने लग जाते हैं जो बे की बनी होती हैं, ठीक है, मीन्स घास की बनी हुई होती हैं, जो सूखी घास होती है। अब जब वो नीचे आते हैं, जब वो ऊपर पहाड़ों के रह रहे होते हैं, तब उन्होंने अपने जो उनके पास रोप्स थे, रस्से थे और जो दूसरी चीज़ें थी ज़रूरियात की, उनको भी बेच दिया था। लेकिन फिर भी उन्हें सफ़र करना पड़ता था भूख से। स्टार्व, स्टार्विंग मीन्स भूख, ओके। तो भूख से उन्हें फिर भी सफ़र करना पड़ता था। सफ़र S U double F E R means गुजरना, ओके, मुश्किल सूरत हाल से गुजरना, ओके। जब विंटर का सीज़न ख़त्म हो जाता है तो वो सोचते हैं कि हम अपनी ओरिजिनल जगह जहां हम रहा करते थे पहाड़ियों पर, वहां वापस चलते हैं। और Pirani का फादर ये भी सोचता है कि मैं अपनी बेटी को बेच दूं, अपनी वहाँ पहाड़ियों पर जाने से पहले मैं अपनी बेटी को बेच दूं। अब ये वाले जो सेंटेंस है, अपनी बेटी को बेचना, ये सोचे कि उस बाप ने कैसे सोच लिया होगा कि मैं अपनी बेटी को बेचूं, वो कितना ज़्यादा मजबूर होगा वो इंसान। He asked the people of the tribes, और वो जब वहाँ से गुज़र रहे थे तो वहाँ जो कबीले थे वहाँ के लोगों से उन्होंने पूछा कि मैं अपनी बेटी बेचना चाहता हूँ शादी के लिए, ठीक है, आप में से कोई है जो मेरी बेटी को ख़रीदना चाहे अपने बेटे के लिए। Pirani का जो फादर था वो एक अच्छा सौदा बनाना चाहता था, बार्गेन, बार्गेन मीन्स सौदा, ठीक है, अपनी बेटी के लिए। लेकिन उसे सिर्फ साठ रुपये, सिर्फ साठ रुपये में अपनी बेटी को बेचना पड़ा। सोचिए वो कितने भूख से मर रहे होंगे जिन्होंने सिर्फ साठ रुपये में अपनी बेटी बेच दी। ये एक बहुत ही ज़्यादा गमगीन दिन था Pirani की अम्मी के लिए। <clears throat> उसने बहुत ज़्यादा एक सदमा महसूस किया और वो बहुत ज़्यादा चिल्लाई, और Pirani का फादर भी बहुत ज़्यादा दुख महसूस कर रहा था और गम महसूस कर रहा था। लेकिन उसने ख़ुद को ऐसा शो किया कि मुझे कुछ भी फील नहीं हो रहा, बेटी को बेच रहा हूँ तो क्या हुआ, क्या हो गया। लेकिन अंदर ही अंदर वो बहुत ज़्यादा गमगीन था, बहुत ही ज़्यादा गम की शिद्दत से वो निढाल था, लेकिन उसे अपनी बेटी बेचनी पड़ रही थी।
Pirani ने भी वही पेन फील किया। क्यों? क्योंकि वो बहुत छोटी थी और वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकती थी कि अपने पेरेंट्स से इस छोटी सी उम्र में वो बर्दाश्त हो जाए। तो जब वो अलग होने लगे तो Pirani ने अपना कंट्रोल खो दिया। वो जिसने Pirani को ख़रीदा था उन्हें कह रही थी कि मुझे मम्मा के पास जाने दो, लेकिन वो उसे कह रहा था चुप हो जाओ। लेकिन Pirani पर वो कंट्रोल नहीं कर पाए। नौ साल की बच्ची जब ये देख रही हो कि मेरे माँ बाप मेरी आंखों के सामने जा रहे हैं मुझे छोड़कर, तो उस बच्ची का क्या हाल होगा? आप खुद को यहाँ रख कर सोच सकते हैं। Pirani चिल्ला रही थी, वो रो रही थी बहुत ज़्यादा। तो जिन्हें को Pirani को बेचा था जिन्हें, वो एक खंजर लेकर आते हैं और वो Pirani को थ्रेट करते हैं, उन्हें धमकी देते हैं Pirani को कि अगर तुम चुप ना हुई तो हम तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। इसके बाद Pirani जो थी वो चली गई। बहुत ज़्यादा वो गमगीन थी और वो चली गई किनके साथ, जिन्होंने Pirani को ख़रीदा था। फिर आगे Jamal Abro अपने टाइम की बात कर रहे हैं और वो बताते हैं कि Pirani अभी भी ज़िंदा है। उसने अपना बहुत सारा टाइम गुजार चुका है, वो अपना बहुत सारा टाइम गुजार चुकी है। उसके दो बेटे भी हैं, एक पुलिस में नौकरी करता है और दूसरा वो एक कन्विक्ट है, ठीक है, सज़ा भुगत रहा है अब एक जेल में, अपनी अपने किसी किए की सज़ा एक जेल में वो भुगत रहा है। ये स्टोरी थी Pirani की, जो Jamal Abro ने बहुत ही बखूबी हम तक पहुंचाई है। अब इसकी हमने समरी देख ली है, अब इसके हम थोड़े Question answers को देख लेते हैं जल्दी से, ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो सके। क्वेश्चन नंबर वन है कि why did Pirani's father need to sell her. Pirani के पापा को नीड क्यों हुई कि वो अपनी बेटी को बेच दें? उसको ये नीड इसलिए हुई थी for the sake of money, उसे पैसे चाहिए थे, लेकिन उसने उसे जस्ट सिक्सटी रुपीज़ मिले अपनी डॉटर को बेचने के बदले। ये देखें, ये एक इंटेंस पावर्टी है, बहुत ही ज़्यादा गुर्बत। इस बहुत ही ज़्यादा गुर्बत ने उस बाप को अपनी बेटी को बेचने पर मजबूर कर दिया था। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि Pirani की मम्मा का रिएक्शन क्या था? तो हमने देखा है कि Pirani की जो मम्मा थी वो इस जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। उसकी जो नाइन ईयर ओल्ड डॉटर थी उसकी जुदाई को वो अपने आप से बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो जब Pirani को बेचने लगे थे तो उसने पकड़ के Pirani को अपनी छाती से लगा लिया था और वो पेंटेड हो गई थी और बहुत ज़्यादा रोई थी वो। उसने अपने दिल में एक दर्द महसूस किया था। माँ को पता है कि औलाद का दर्द क्या होता है। वो दर्द उसके लिए अनबियरेबल था, बर्दाश्त से बिल्कुल ही बाहर। वो सिर्फ मिजरेबल होकर रह गई थी Pirani की मम्मा।
ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री है, Pirani का जो फादर था वो अनफीलिंग क्यों था, इतना इतना मतलब अनकम्फर्ट क्यों था वो? तो इसका जवाब ये है कि हालांकि वो भी दर्द महसूस कर रहा था अपने अंदर, उसकी भी बेटी थी, लेकिन फिर भी वो सॉफ्ट बना हुआ था। ठीक है, वो ऐसे बना हुआ था कि मुझे तो कुछ हो ही नहीं रहा, मैं तो कुछ फील ही नहीं कर रहा, मैं तो बहुत स्टोन हार्टेड बंदा हूँ, क्योंकि उसे अपनी बेटी को बेचना पड़ रहा था। किसके लिए? सिर्फ पैसों के लिए। इसीलिए वो खामोश रहा था, अदरवाइज़ वो अपनी बेटी को कभी भी ना बेचता। क्वेश्चन नंबर फोर है, जब Pirani की शादी हो रही थी, जब उसे बेच दिया गया था, तो क्या उसकी एज शादी की एज के लायक थी? तो इसका जवाब हमें पता है कि वो उस वो मुश्किल नौ साल की हुई थी Pirani, तो ये एक शादी की एज तो नहीं है ना, वो उस वक़्त सिर्फ एक बच्ची थी। ओके, ये इसका आंसर होगा। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है कि जो राइटर है हमारा Jamal Abro, उसने ये क्यों मेंशन किया है कि Pirani के अभी बेटे भी हैं जो कि बड़े हो चुके हैं, एक पुलिस वाला है और दूसरा एक कन्विक्ट है। ये राइटर को क्यों नीड पड़ी है सब बताने की? तो इसका आंसर है कि जो राइटर था Jamal Abro, वो ये पॉइंट आउट करना चाहता है कि selling and buying of girl persist even today, ये चीज़ आज भी हो रही है। ठीक है, ये ऐसा नहीं था कि पुराने ज़माने में होता था, आज नहीं होता था। Neither the law preservers nor the law breakers are able to abolish the disgraceful practice of making bargain of girls. अब वो कह रहा है Jamal Abro इस चीज़ों में से हमें यह बताने की कोशिश कर रहा है कि जो लॉ प्रिजर्वर्स हैं, जो कानून के मुहाफिज़ हैं, वो भी इस चीज़ को नहीं रोक पा रहे, और जो लॉ ब्रेकर्स हैं, जो कानून को तोड़ने वाले हैं, वो भी इस चीज़ को नहीं रोक पा रहे। और ये लड़कियां बेचने का गंदा धंधा आज भी जारी व सारी है। ये थी हमारा आज का छोटा सा लेक्चर जो Pirani पर था। ठीक है, इसकी समरी और हमारी बुक में सिर्फ इसके Question answers दिए हुए हैं, तो वो हमने आप तक पहुंचा दिए हैं। Subscribe to the channel and like the video. Thank you.